Good morning student. Welcome to Navya Online Study Channel. Today we will do a lesson He is my brother. वह मेरा भाई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Once upon a time, once एक बार, वंस मीन्स होता है एक बार, वंस अपॉन अ टाइम एक बार की बात है। There was a small hill, एक छोटी सी क्या थी, हिल मीन्स पहाड़ी, एक छोटी सी क्या थी, पहाड़ी थी। A path went up the hill, a path एक रास्ता, पाथ मीन्स होता है रास्ता, वेंट अप, वेंट जाता था अप ऊपर, द हिल पहाड़ी में, पहाड़ी को, ठीक है। It went through thick and lovely wood of pine and fir tree, ठीक है। It went through, ये जो रास्ता जाता था ये कहाँ से होता हुआ जाता था, जहाँ पे पाइन मीन्स होता है चीड़ की लक, जो पेड़ होते थे, लकड़ियाँ होती थी। फर मीन्स होता है देवदार के पेड़ होते थे। तो देवदार और चीड़ के वृक्षों से, ठीक है, होते हुए ये रास्ता जाता था। People often walk on it, और लोग ऑफन प्रायः वॉक्ड यानी चलते रहते थे, ऑन it इस रास्ते पे, to a holy holy place, किस लिए, एक होली प्लेस के लिए, एक पवित्र जो है हिल में क्या थी, एक पवित्र प्लेस था, स्थान था। वन डे एक दिन, when the sun shone high, एक दिन जब सूरज हाई मतलब काफ़ी ऊपर जो है सोन चमक रहा था, इन the sky आकाश में, मेनी पीपल बहुत सारे लोग, were seen climbing up the hill, वो क्या कर रहे थे, क्लाइंबिंग चढ़ रहे थे, अप द हिल पहाड़ी पे चढ़ रहे थे। दे वर क्लाइंबिंग वे चढ़ रहे थे, स्लोली धीरे धीरे, एंड केयरफुली मतलब होता है बहुत सावधानी पूर्वक। A girl also climbed the hill, एक लड़की भी क्लाइम्ड चढ़ रही थी, द हिल पहाड़ी पे, विद देम उनके साथ। हर नेम वॉज मीना, और उसका नाम क्या था, मीना था। Meena was twelve year old, Meena was twelve year old, Meena जो है वो बारह साल की थी, उसकी एज क्या थी, बारह साल। She carried a small boy on her back, और वह कैरीड मीन्स होता है ले जाना या ढोना, ठीक है। अ स्मॉल बॉय एक छोटे से बच्चे को, ऑन हर बैक अपने बैक पीठ पे, वह अपने साथ क्या ले जा रही थी, एक छोटे से बच्चे को अपनी पीठ पे लाद के ले जा रही थी।
He was four year old और वो जो लड़का था जिसको अपने कंधे पे ले जा रही थी, पीठ पे ले जा रही थी, उसकी जो एज थी वो कितनी थी? चार साल की, जैसा कि आप पिक पिक में देख रहे हो। हिज हेयर वॉज़ कर्ली और उसके जो बाल थे वो करली थे। करली मीन्स होता है घुंघरालू। His eyes were black and his face was as fresh as the morning dew और हिज आई जो उसकी आँखें थी वो ब्लैक काली थी। और उसका जो हिज फेस उस, उसका जो फेस था, चेहरा था, वो कैसा था? वो इतना फ्रेश था, इतना फ्रेश था जितना कि सुबह सुबह की ड्यू मीन्स होता है ओस, जितना कि सुबह की ओस होती है, वो उसका चेहरा जो है इतना फ्रेश लग रहा था। As the sunshine dance through the tree ठीक है, और सनशाइन सूरज की जो रोशनी है, वो पेड़ों से जो है नीचे आ रही थी। कई बार होता है ना कि जब पेड़ होते हैं तो जब सूरज की रोशनी कहीं पे आती है, कहीं पे नहीं आती है, हिलती डुलती दिखती है तो उसी परिप्रेक्ष्य में वो बोल रहा है कि डांस थ्रू द ट्री, पेड़ों के माध्यम से वो डांस कर रही थी। डांस का मतलब वही है कि पेड़ों से होके सूरज की रोशनी नीचे आ रही थी। Meena climbed the hill, Meena climbed चढ़ रही थी द हिल पहाड़ी, स्लोली धीरे धीरे एंड स्टीडली, ठीक है, स्लोली एंड स्टीडली, स्टीडली मतलब होता है लगातार या एक अच्छी स्पीड से। Many sorry Meena was happy, Meena क्या थी? खुश थी। The boy was also happy, और बॉय जो लड़का था वो भी क्या था? बहुत खुश था। A man in the group looked at Meena, उनके ग्रुप में एक आदमी था जो मीना को देख रहा था, ठीक है, उसने मीना को देखा। He felt sorry for her, और उसने इसके लिए सॉरी अनुभव किया, मतलब उसे उसके लिए ऐसा मतलब एक बुरा सा लग रहा था कि ये लड़की जो है इस चढ़ाई पे जो है एक बच्ची को अपने कंधे पे, अपनी बैक पे ले जा रही है। ही आस्क हर, उसने पूछा हर उससे, किससे? मीना से। माई चाइल्ड, मेरे बच्चे, why are you carrying a boy on her on your back, तुम इस लड़के को अपनी पीठ पे क्यों कैरी कर रही हो, क्यों लाद रही हो? Don't you feel his load, क्या तुम्हें इसका लोड फील नहीं होता? क्या तुम्हें यह भारी अनुभव नहीं होता? Meena looked at him in wonder, Meena ने उसे बड़ी आश्चर्य से देखा। वंडर मीन्स होता है आश्चर्य, ठीक है, लुक्ड देखना। She could not understand him, वह उसे नहीं समझ पाई। अंडरस्टैंड मीन्स होता है समझना, could not, वह उसे नहीं समझ पाई। Her brother was unable to walk, अब यहाँ जो ब्रैकेट में दे रखा है कि उसका भाई जो है वो चलने में सक्षम नहीं था, ठीक है, क्योंकि वो बहुत छोटा था। मीना आस्क्ड, मीना ने कहा, लोड, उसने ऐसे सरप्राइज होकर कहा, लोड, भार, ऑफ कोर्स नॉट, बिल्कुल भी नहीं।
He is my brother, वह मेरा भाई है, ठीक है, वह क्या है, मेरा भाई है। तो चलिए बच्चों, ये स्टोरी आपकी कंप्लीट हो गई है। I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। न्यू वर्ड देखते हैं। अंडरस्टैंड मीन्स होता है समझ, ठीक है, समझना। क्लाइम्ड चढ़ना, होली पवित्र, स्लोली धीरे धीरे, सॉरी, सॉरी आप जानते हो, ठीक है, सॉरी मीन्स माफ़ी, ठीक है, सॉरी और लोड, लोड मीन्स क्या होता है, भार, ठीक है। तो चलिए अब इसके फटाफट हम क्वेश्चन आंसर भी कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है where were the people going, लोग कहाँ जा रहे थे। तो आपको पता है कहाँ जा रहे थे लोग, वे एक होली प्लेस पे जा रहे थे। तो आप यहाँ पे लिखोगे, मैं लिख देता हूँ आपके लिए, इतना तो आप लिखोगे the people, T को यहाँ कैपिटल करोगे, the people going, ठीक है, the people, ठीक है, द, अच्छा चलिए मैं लिख देता हूँ, the people लिखोगे पहले, एक मिनट, the people लिखा आपने, उसके बाद were, W E R E were going a H O L Y, H O L Y holy place, P L A C E, ये इसका आंसर आ गया, P L A C E, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है what did the Meena say to Meena, what did the man say to Meena, ठीक है, उस आदमी ने मीना से क्या कहा। तो the man, अब ये लिखोगे यहाँ से, the man said, S A I D आ जाएगा, हाँ, से की जगह पे S A I D, said to Meena, M double E N A, लिखिए स्पेलिंग आप देख लो नीचे, ठीक है। वाई वॉज, ठीक है, मीना वाई वॉज कैरिंग, ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ सी ए आर आर, ठीक है, Y I N G I N G, carrying the boy on her back, on H E R her back, B A C K, इतना आप लिखो, ठीक है, ठीक है, अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है, इतना आप लिखो, मैं इसे मिटा रहा हूँ, अभी आगे और है इसका, ठीक है। उसके बाद आप लिखोगे, फिर आगे लिखोगे, क्या लिखोगे, वॉच, एक minute, was, W A S was वॉज एन, अच्छा एन, फिर यहाँ एक मिनट, वॉज ऐसे लिखोगे, वॉज नॉट, ठीक है, टी है लास्ट में, she feeling, she feeling, F double E L I N G, feeling the load, the L O A D, was not she feeling the load, क्या वह लोड का अनुभव नहीं कर रही है? तो ठीक है, ये कंप्लीट हो गया आपका। आई होप थोड़ा सा यहाँ पर रोक लेना, वीडियो को पॉज कर लेना, उसके बाद जो है इसको आगे को लिख लेना। चलिए तो अगला है, थर्ड है, why do you think Meena was carrying her brother. आपको क्या लगता है कि वह अपने भाई को क्यों अपने पीठ पे ले जा रही थी? तो आप लिख दोगे मीना वॉज, यहाँ से लिखोगे Meena was carrying her brother because B E C A U S C, because, ठीक, because he was very small, S M A L L, बस आप इतना ही लिखोगे, ठीक है, क्योंकि वो बहुत छोटा था। चलिए ये भी हो गया। उसके बाद आ जाओ बच्चों, थोड़ा सा इसी में टाइम था, अब फटाफट हम करते हैं। Choose the correct answer. What went up the hill, what went up the hill, a path, a street, a road, ठीक है, अ रेल, अ रेल लाइन। तो आपको पता है एक पाथ, एक रास्ता जा रहा था। What is the name of the girl in the story, तो आपको पता है क्या नाम था उस लड़की का, Meena. How old was Meena, Meena was 12, ठीक है। How old was Meena's brother, Meena brother was 4।